भाभी जी यानी कि अदाकारा शिल्पा शिंदे का एक वीडियो वायरल है इस वक्त सोशल साइट्स पे, जिसमें वो ये कहती हुई सुनी जा रही हैं कि वो पाकिस्तान जाकर परफॉर्म करेंगी और उन्हें कोई रोक नहीं सकता। शिल्पा शिंदे जी इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे जानते हैं कि इसके पीछे मकसद क्या था, क्या कहना वो चाह रही थी। शिल्पा जी, इस बार लग रहा है कि आपने गलत पकड़ लिया या फिर इस बार भी सही पकड़े हैं?
नहीं, बिल्कुल सही पकड़े हैं, क्योंकि गलत लोग पकड़े हैं।
वीडियो पे आते हैं, जो वीडियो आपने जो सोशल मीडिया पे वायरल है, वो उसमें एग्जैक्टली आपने क्या क्या कही और उसके पीछे सोच क्या थी, क्यों आपने ऐसी बातें कही कि मैं पाकिस्तान जाऊंगी, काम करूंगी, कोई नहीं रोक सकता मुझे?
क्योंकि ये जो नॉनसेंस फेडरेशन है जो बेसिकली वर्कर्स के लिए बना हुआ है, इन्हें इस बात पे ध्यान देना चाहिए कि इन्हें अपने वर्कर्स के लिए काम करना चाहिए। और इन्होंने बहुत, इनका ईगो भी इतना छोटा है कि मीका पाजी ने सॉरी बोल दिया तो हमने उनका बैन हटा दिया, नॉनसेंस। तो मैं इस पे ये कहना चाहती हूँ कि एक तो पहले आप, और कोई आर्टिस्ट पाकिस्तान जाकर परफॉर्म नहीं करेगा, प्लीज़ आप अपने आर्टिस्टों को वर्ल्ड वाइड जाने दो, ठीक है। हम, हम हिंदुस्तान, हम हिंदुस्तान में है, लेकिन मेरा कहना है कि हिंदुस्तानी ऑब्वियसली ट्विटर पे कोई चीज़ों की लिमिटेशन है, प्लीज़ आप ये ज़रूर बताइएगा। हमारा हिंदुस्तान हर चीज़ के लिए फेमस है, लेकिन फिर भी हमारे हिंदुस्तान में नेशनल अवार्ड से ज़्यादा ऑस्कर अवार्ड पे गौर किया जाता है, उसकी रिस्पेक्ट ज़्यादा होती है। अ, हमारे यहाँ पर, अ, हमारे यहाँ पर स्पेशली आज इंटरनेशनल लेवल की बराबरी करने के लिए हमारे ही हिंदुस्तानी आर्टिस्ट के कपड़े उतारे जाते हैं और उनके साथ बेड सीन किए जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें इंटरनेशनल लेवल पे जाना है, हमें आ, हमारी वेब सीरीज सब जगह पे जाएगी, इसीलिए हमारे हिंदुस्तान के लड़कियों के साथ और बोल्ड रोल है ये लिख के आता है, तब आपका हिंदुस्तान का प्यार कहाँ गया?
ये जो वीडियो वायरल है उसके बाद क्या आपको फ़ोन कॉल भी आए, क्या धमकियाँ आई, क्या लोगों ने कुछ पूछा इसके बाद?
नहीं, पहले तो धमकी देने, मुझे धमकी दे ऐसे किसी में हिम्मत नहीं है। आ, हाँ, लेकिन हाँ, एक दो फ़ोन आया कि आप चाहती क्या है, मैंने कहा मैं क्या चाहती हूँ वो मैंने बता दिया। I think तुम जैसे बेवकूफ़ लोगों को मुझे फिर से बताने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह के क्या आप, मैंने कहा हाँ मैं पीस चाहती हूँ कि गलत चीज़ों पे आप गलत चीज़ों को प्रवोक मत कीजिए, इस तरह से आर्टिस्ट को कोई बैन नहीं कर सकता। और मेरी ये आवाज़ सारे आर्टिस्टों के लिए है, सारे आर्टिस्टों के बिहाफ मैं बोल रही हूँ। I think कोई आर्टिस्ट नहीं बोल रहा है क्योंकि उनको पता है कि एक आवाज़ काफ़ी है।
एक अहम सवाल ये भी है कि आप कांग्रेस पार्टी से भी जुड़ी हैं, आप कुछ महीनों पहले आपने कांग्रेस भी ज्वाइन किया था, तो ऐसे में क्या ये पार्टी की तरफ से कोई बात आपसे हुई है, जिस तरह की बातें आपने की है? कांग्रेस लगातार अलग अलग बयान दे रही है, तो धारा 370 पर अभी राहुल गांधी भी वहां जाने की कोशिश कर रहे थे, ऐसे में आप पाकिस्तान जाऊंगी और काम करूंगी, तो इस लेके क्या कांग्रेस की तरफ से आपकी कोई बात हुई है इस वीडियो के बाद?
नहीं, क्योंकि मैं कांग्रेस को सपोर्ट करती हूँ, सत्ता पे कोई भी हो मैं उसके अगेंस्ट नहीं हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली लेकिन कांग्रेस के साथ तो अभी तक देश अभी तक कांग्रेस के साथ ही तो था। <laughs> तो मैं अभी तक भी हूँ कि वो अभी सत्ता पे नहीं है, चढ़ते सूरज को सभी सलाम करते हैं, तो मैं सत्ता पे नहीं है तो मैं क्या करूँ? और मुझे किसी इसके लिए पॉलिटिकल लेवल पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। मैं ये मेरे खुद की सोच है जो मैं लोगों को समझाना चाहती हूँ, दैट्स इट.
आप अगर अगर आपके पर्सनल विचारों की बात करें तो धारा 370 जो हटा है उसके बारे में आप क्या मानती हैं? क्या ये सही हुआ है या आपको लगता है कि ये ठीक नहीं हुआ, कुछ और होना चाहिए था, तरीका गलत था, कुछ इस तरह, क्या मानती हैं?
देखो, धारा सत्तर के बारे में आ, मुझे भी हाफ नॉलेज पे कभी बात नहीं करनी चाहिए। धारा सत्तर के मामले में भी मैं ये सोच रखती हूँ कि, कि शायद मुझे भी हाफ नॉलेज है, लेकिन जो भी धारा थी वो इतना कंफर्म था कि ये टेम्प्रेरी थी, ये हटने ही वाली थी। तो आ, मुझे लगता है जिन लोगों को इसके बारे में नहीं पता तो वो इसकी जानकारी करें और इसके बारे में बात करें। उसकी वजह से देश में आप आतंक फैलाओगे और इस तरह से सबको परेशान करोगे तो कोई मतलब नहीं है। उसके बारे में पढ़ो, उसके बारे में जानकारी हासिल करो और फिर अपना मुद्दा रखो।
कह रहे हैं कश्मीरियों को बड़ी दिक्कत हो जाएगी इससे, जो कांग्रेस पार्टी लगातार कह रही है कि कश्मीरियों को बड़ी दिक्कत हो जाएगी 370 हटा देने से।
सच में मैंने कहा ना, मैं इसके बारे में सच में कुछ बोलना नहीं चाहती हूँ कि क्योंकि मुझे भी मैंने कहा ना सिंपल हाफ नॉलेज है तो उसके ऊपर मैं डिस्कस नहीं कर सकती।
आखिरी सवाल, तो क्या पाकिस्तान से आपको अगर अभी ऑफर आता है वहाँ परफॉर्म करने के लिए तो आप जाएंगे वहाँ परफॉर्म करने?
<laughs> अरे वो मुझे बुलाते हैं, स्पेशली पाकिस्तान हो या कुछ भी हो, इतना तो दिमाग खराब नहीं है उनका कि वो <laughs> मुझे बुलाएंगे। लेकिन हाँ, जिस तरीके से ये फेडरेशन कर रही है कि आर्टिस्ट जा नहीं सकता और बैन करेंगे, तो मैं ज़रूर जाऊंगी अगर मुझे बुलाते हैं और अलाउ करते हैं और सारी चीज़ें पॉसिबल है तो मैं कर सकती हूँ। मुझे नहीं कोई रोक सकता, बिल्कुल नहीं रोक सकता। मुझे क्या आर्टिस्टों को भी नहीं रोक सकता कोई, किसी आर्टिस्ट को नहीं रोक सकता।
शुक्र
आर्टिस्ट को फुटबॉल की तरह इस्तेमाल मत कीजिए प्लीज़।
शुक्रिया। तो ये शिल्पा शिंदे थे जो बता रही थी कि जो इनका वीडियो था वो दरअसल उस फेडरेशन के खिलाफ था जो अपने ही आर्टिस्टों को माफ़ी मांगने पे मजबूर कर रहा है, और साथ ये भी कह रही है कि अगर बुलावा आता है पाकिस्तान से तो ये ज़रूर जाएंगी। कैमरामैन संतोष पालवनकर के साथ राजेश कुमार, इंडिया टीवी, मुंबई।